हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजलि श्रीवास्तव स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने health channel Ayurveda the base of life में। भारतीय परिवारों में और मंदिरों में सुबह और शाम शंख बजाने की परंपरा है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि शंख बजाने का केवल धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व ही नहीं है। अगर आप रोज़ शंख बजाते हैं तो आपको ढेरों स्वास्थ्य से संबंधित फायदे भी मिल सकते हैं। और शंख भस्म, जिसका आयुर्वेद में प्राचीन समय से औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता रहा है, तो आज के वीडियो में शंख बजाने के क्या लाभ हो सकते हैं और शंख भस्म का हम किन बीमारियों में और किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल SUBSCRIBE नहीं कर रखा है तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लीजिए, जिससे आपको ऐसे हेल्दी टिप्स ज़रूर मिलते रहें। और बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। रोज़ शंख बजाने से हमारा लोअर एब्डोमिनल पार्ट मजबूत होता है, क्योंकि शंख बजाने से हमारे निचले हिस्से की मांसपेशियां भी एक्टिव होती हैं, उनमें कॉन्ट्रैक्शन होता है। इस प्रकार अगर हम रोज़ शंख बजाते हैं तो उनकी एक अच्छी एक्सरसाइज होती है। दूसरा, शंख बजाने से हमारी ब्रीदिंग पावर भी सुधरती है, क्योंकि अगर हम रोज़ शंख बजाते हैं तो हमारे थायराइड ग्लैंड और डायफ्राम की भी एक्सरसाइज होती है। और बजाने से हमारे बार-बार सांस भरने और छोड़ने से हमारे लंग्स की पावर भी बढ़ती है, क्योंकि ये लंग्स के लिए एक अच्छी एक्सरसाइज होती है। शंख बजाने से हमारे चेहरे और हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम की बहुत बढ़िया एक्सरसाइज होती है। इसलिए जिन लोगों को सांस से संबंधित कोई समस्या है उन्हें रोज शंख जरूर बजाना चाहिए। शंख बजाने से चेहरे की झुर्रियों की परेशानी भी कम हो सकती है, क्योंकि शंख बजाते समय हमारे फेस की बहुत सारी मांसपेशियां एक्टिव होती हैं, उनकी एक अच्छी एक्सरसाइज होती है और जिससे झुर्रियां कम होती हैं। शंख में 100% कैल्शियम होता है। रात में शंख में पानी भरकर सुबह उसका स्किन पर मालिश किया जाए तो इससे स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स दूर होती हैं। शंख बजाने से स्ट्रेस भी दूर होता है। जो लोग ज़्यादा तनाव में रहते हैं उन्हें शंख ज़रूर बजाना चाहिए, क्योंकि जब हम शंख बजाते हैं तो हमारा दिमाग पूरी तरह उस पर कंसंट्रेट करता है और हमारे शरीर के अंदर की निगेटिविटी कम होती है। बजाने से हमारा हार्ट भी स्वस्थ बनता है। वैज्ञानिक रिसर्च के अनुसार भी साबित हुआ है कि शंख बजाने से एक तरह की एनर्जी का सिक्रीशन होता है जो जर्म्स को मिटाने की पावर कर रखता है। यदि रोज शंख बजाया जाता है तो हमारे एटमॉस्फेयर के जर्म्स भी नष्ट होते हैं। अगर हमें किसी तरह की बोलने की समस्या है तो उसे ठीक करने में भी शंख हेल्प करता है। इससे उनकी एक अच्छी एक्सरसाइज होती रहेगी और बीमारी में आराम मिलेगा। साथ ही शंख बजाने से हमारे ब्रेन की पावर बढ़ती है, स्मरण शक्ति बढ़ती है। अलावा शंख में कैल्शियम, सल्फर और फास्फोरस की अच्छी मात्रा होती है। ये तत्व हमारे हड्डियों को मजबूत करने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। इसलिए अगर हम शंख में पानी भरकर रखते हैं और उस पीने में इस्तेमाल करते हैं तो हमारी बॉडी के लिए, हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होता है और दांतों को भी फ़ायदा मिलता है। ये तो शंख बजाने के फ़ायदे हुए, लेकिन आयुर्वेद में शंख भस्म का प्राचीन समय से औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता रहा है। इसका हम औषधि के रूप में अलग-अलग रोगों में किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला तो शंख भस्म बल और पुष्टि और वीर्य को बढ़ाने वाला होता है। इसके लिए शंख भस्म को अगर मलाई या गाय के दूध के साथ लिया जाए तो बल और वीर्य में वृद्धि होती है। दूसरा, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम पर बहुत अच्छा काम करता है, भोजन को अच्छी तरह पचाने का काम करता है, भूख को बढ़ाने का काम करता है। इसके लिए छोटी पिपली के एक ग्राम पाउडर के साथ शंख भस्म मिलाकर शहद के साथ सुबह शाम भोजन के पहले लेने से digestion पावर बढ़ती है और भूख खुलकर लगती है। पेट दर्द में पाँच ग्राम गाय के घी में हींग और शंख भस्म मिलाकर लेने से पेट का दर्द दूर होता है। नींबू के रस में मिश्री और शंख भस्म डालकर लेने से खाना न पचने की समस्या दूर होती है और गर्म पानी के साथ शंख भस्म देने से भोजन के बाद होने वाला पेट दर्द भी मिटता है। खांसी की समस्या है तो अदरक के रस के साथ शंख भस्म सुबह शाम लेने से रोगों में फ़ायदा मिलता है। नागरबेल के पान के पत्तों के साथ शंख भस्म लेने से खांसी ठीक होती है। अगर स्प्लीन में इनलार्जमेंट हो जाता है तो पके हुए नींबू के 10 एम एल रस में शंख भस्म डालकर पीने से स्प्लीन की इनलार्जमेंट में आराम मिलता है। मोशन के साथ साथ म्यूकस निकल रहा है तो इस कंडीशन में भी जायफल के पाउडर और घी और शंख भस्म को मिलाकर एक एक घंटे पर लेते रहने से मरीज को आराम मिलता है। अगर किसी को बोलने से रिलेटेड कोई समस्या है, तुतलापन है, तो उसमें भी शंख का पाउडर फ़ायदा देता है। इसके लिए प्रतिदिन उसको शंख बजवाने के साथ साथ उसका उसमें रखा हुआ पानी पिलाना चाहिए। साथ ही एक से दो ग्राम आंवले के पाउडर में 50 से 100 एम एल शंख भस्म मिलाकर सुबह शाम गाय का घी के साथ देने से तोतलेपन में लाभ मिलता है। तो ये है शंख के ढेरों फायदे और शंख भस्म का इस्तेमाल। उम्मीद है वीडियो की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और ऐसे हेल्दी टिप्स पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और लोगों के फ़ायदे के लिए उनके साथ शेयर ज़रूर करिए।